नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे uttar pradesh के खास बुलेटिन की। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिवंगत मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के सम्मान में बड़ा फैसला लिया। राजकीय मेडिकल कॉलेज बुलंदशहर और सुपर स्पेशलिटी कैंसर संस्थान लखनऊ का नामकरण उनके नाम पर करने का ऐलान किया गया है। योगी आदित्यनाथ ने कहा कि uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री रहे कल्याण सिंह का पूरा जीवन जन कल्याण को समर्पित रहा। ऐसे में राज्य सरकार की ओर से राजकीय मेडिकल कॉलेज बुलंदशहर और सुपर स्पेशलिटी कैंसर संस्थान लखनऊ का नामकरण उनके नाम पर किया जाएगा। इससे पहले उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कल्याण सिंह के नाम से सड़क बनाने का भी ऐलान किया था। इसके अलावा उन्होंने कहा था कि लखनऊ, अलीगढ़, एटा, बुलंदशहर और प्रयागराज में भी एक एक सड़क का नाम पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के नाम पर रखा जाएगा। योगी के इस ऐलान में बीजेपी कार्यकर्ताओं में खुशी की लहर देखने को मिली थी। साथ ही स्वर्गीय कल्याण सिंह के बेटे राजवीर सिंह ने ट्वीट कर सीएम योगी का आभार जताया था। तो कार्यकर्ताओं में खुशी की लहर दौड़ गई है। दरअसल कुछ दिन पहले ही uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हो गया था। उसके बाद पूरे प्रदेश में शोक की लहर थी, या ये कहें कि देश भर में शोक की लहर थी और राजनीतिक दिग्गज से हर कोई उन्हें श्रद्धांजलि देने उनके पैतृक आवास पर पहुंचा था। उनका पार्थिव शरीर अंतिम दर्शन के लिए रखा गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए पहुंचे थे। उसके बाद योगी आदित्यनाथ का ये बहुत बड़ा बयान सामने आया है। दरअसल एक ऐलान किया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिवंगत पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के सम्मान में एक बड़ा फैसला ले लिया है। राजकीय मेडिकल कॉलेज बुलंदशहर और सुपर स्पेशलिटी कैंसर संस्थान लखनऊ का नामकरण उनके नाम पर करने का ये ऐलान किया गया। दरअसल योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का पूरा जीवन जन कल्याण को समर्पित रहा है। ऐसे में राज्य सरकार की ओर से राजकीय मेडिकल कॉलेज बुलंदशहर एवं सुपर स्पेशलिटी कैंसर संस्थान लखनऊ का नामकरण उनके नाम पर किया जाएगा। और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए लखनऊ ब्यूरो चीफ रूबी सिद्दीकी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गई हैं। रूबी, अभी कुछ दिन पहले ही uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हुआ। उसके बाद योगी आदित्यनाथ ने बहुत बड़ा ऐलान किया है कि राजकीय मेडिकल कॉलेज बुलंदशहर और सुपर स्पेशलिटी कैंसर संस्थान जैसी तमाम ऐसी जगह है जिनका नामकरण उनके नाम पर किया जाएगा। इससे पहले उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य भी ये कह चुके हैं कि कल्याण सिंह के नाम से सड़क होगी। ऐसे में हम ये देख सकते हैं कि इसको लेकर राजनीति भी शुरू हो गई है।
जी बिल्कुल काजोल, सबसे पहले यही बता दूं कि आज लखनऊ में कल्याण सिंह जी के बेटे हैं राजवीर सिंह ने सीएम योगी का आभार भी जताया है। उन्होंने कहा है ट्वीट करके कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक बड़े बेटे होने के नाते पूरा फर्ज निभाया है और इन्होंने इस तरीके से हमारे पिताजी को लेकर सम्मान जो दिया है, चाहे अभी कुछ हाल ही में एक और भी एक आदेश आया इस बात को लेकर कि अयोध्या हो उस तरफ जो सड़क जा रही है उसका भी नाम कल्याण सिंह जी के नाम पर ही होगा। तो आप साफ ये पता लग सकता है कि सम्मानित नेता है बीजेपी के और कल्याण सिंह थे और योगी आदित्यनाथ कोई ऐसा मौका नहीं छोड़ना चाहते हैं कि इनके सम्मान में कहीं से भी कोई कमी आए। अब हाल ही में उन्होंने कई जगह पर नाम दर्ज करवाया कि इन इन जगहों पे कल्याण सिंह जी के नाम से यहाँ पे इनके लिए तैयारी शुरुआत कर दी जाए, इसलिए आज लखनऊ में उनके बेटे ने भी आभार जताया है।
बिल्कुल रूबी, देखा जाए तो लखनऊ, अलीगढ़, एटा, बुलंदशहर और प्रयागराज में भी एक एक सड़क का नाम पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के नाम पर रखा जाएगा। इस ऐलान के बाद से हम देख रहे हैं कि जो बीजेपी कार्यकर्ता हैं उनमें खुशी की लहर है। वहीं बुलंदशहर, लखनऊ में जो कल्याण सिंह से बहुत ज्यादा प्रेम करते थे, उन्हें काफी ज्यादा सम्मान देते थे, उनके चेहरे भी खिल उठे हैं। परिवार की तरफ से किस तरह की प्रतिक्रियाएं आ रही हैं?
काजोल, परिवार की तरफ से खुशी की लहर जरूर है। बेटे ने भी आभार जताया सीएम योगी का, क्योंकि उन्होंने कहा है कि उन्होंने बिल्कुल बड़े बेटे होने का फर्ज निभाया है। उस दिन की जब मैं बात करूं जिस दिन कल्याण सिंह जी की डेथ हुई थी, उस तारीख से लेकर अभी तक लगातार उन्होंने लगातार उनके परिवार से जुड़े रहे। हाल ही में अभी इनकी जो कलश एक यात्रा है उसके लिए भी प्रोग्राम को तय कराने की बातचीत चल रही है, क्योंकि वो जगह जगह जहां जहां पे डिस्ट्रिक्ट होते हैं उन उन जगहों पे उन कलश यात्रा को भी निकाला जाएगा। तो ऐसे में बिल्कुल सही, ये कहना बिल्कुल सही होगा कि बीजेपी इस मुद्दे को लेकर खासतौर से कल्याण सिंह जी की डेथ होने के बाद से लगातार कई ऐसे मुद्दे आए हैं, जैसे कि सड़कों का नाम होना या जगहों का नाम को निर्धारित कर देना या ये कह सकते हैं कलश यात्रा को निकालना। तो ऐसे में जो परिवार है काफी खुश है। उनका यही कहना है कि बाद में भी सम्मान दिया जा रहा है और उससे पहले जब वो पार्टी में थे तब भी उनको नहीं सम्मान दिया जाता था।
बिल्कुल रूबी, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो ये जो सम्मान है वो कल्याण सिंह जी को मिल रहा है। दरअसल uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह अब हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनको सम्मान लगातार दिया जा रहा है, चाहे वो तमाम जो मेडिकल कॉलेज है, चाहे वो बुलंदशहर के हों, चाहे वो लखनऊ का नामकरण करना हो, ये उनके नाम पर किया जाएगा। इसके अलावा तमाम सड़कें हैं, उनका नाम भी बदलकर कल्याण सिंह के नाम पर की जाएंगी। तो इसी पर कल्याण सिंह के बेटे हैं राजवीर सिंह, उन्होंने भी ट्वीट करके मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आभार व्यक्त किया है और कहा है कि उन्होंने बड़े बेटे होने का एक फर्ज निभाया है। तो वो ट्वीट जो है वो लगातार हम आपको दिखा रहे हैं।
वहीं आगरा में जहरीली शराब कांड पर सीएम योगी सख्त दिशा निर्देश जारी करते हुए नजर आए। अवैध और जहरीली शराब के सेवन से जनपद आगरा में हुई घटना दुर्भाग्यपूर्ण है। साथ ही उन्होंने बताया कि इस प्रकरण में संबंधित स्थानीय अधिकारियों की जवाबदेही तय की जाएगी और अवैध शराब का निर्माण, क्रय विक्रय की एक भी घटना घटित न हो, इसके लिए ठोस कदम उठाए जाएं। अवैध शराब के खिलाफ प्रदेशव्यापी अभियान तेज करते हुए ठिकानों पर छापेमारी की जाए और इसी के साथ पाए गए दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। तो जहरीली शराब कांड पर योगी आदित्यनाथ के सख्त दिशा निर्देश सामने आए हैं। अवैध शराब की जो भट्टियां हैं उसको लेकर सख्त निर्देश दे दिए गए हैं कि उन्हें तोड़ा जाए, उन ठिकानों पर लगातार छापेमारी की जाए और जो भी घटनाएं हो रही हैं उनका एक पूरा ब्यौरा तैयार किया जाए ताकि आने वाले समय में कोई भी ऐसी घटना ना हो। दरअसल कुछ दिन पहले ही आगरा में जहरीली शराब पीने से कई लोगों की जान चली गई थी और इसको लेकर लगातार प्रशासन से सवाल किए जा रहे थे और खुद योगी आदित्यनाथ ने इस पूरे मामले में संज्ञान लिया है और अब सख्त दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। अवैध और जहरीली शराब के सेवन से जनपद आगरा में ये घटना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण रही, ऐसा योगी आदित्यनाथ कहते हुए नजर आए। साथ ही उन्होंने कहा कि इस प्रकरण में संबंधित स्थानीय अधिकारियों की जवाबदेही तय की जाएगी और अवैध शराब का निर्माण, उसको बेचना, उसको बनाना और एक भी घटना घटित ना हो, इसके लिए ठोस कदम उठाए जाएं। अवैध शराब के खिलाफ प्रदेशव्यापी अभियान तेज करते हुए ठिकानों पर छापेमारी की जाए और इसी के साथ पाए गए दोषियों के खिलाफ भी कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। वहीं ग्रेटर नोएडा में सपा के कार्यकर्ताओं ने कार्यकारिणी को लेकर बैठक की। साथ ही सपा के नवनिर्वाचित जिला अध्यक्ष ने अपनी कार्यकारिणी की जिला कमेटी घोषित की। वहीं पार्टी को मजबूत बनाने और आगामी चुनाव के संबंध में कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात कर चर्चा की। ग्रेटर नोएडा के अल्फा 1 में प्रेस वार्ता कर कार्यकारिणी की जानकारी दी गई है। तो ग्रेटर नोएडा में सपा कार्यकर्ताओं ने कार्यकारिणी की बैठक की, अल्फा 1 में प्रेस वार्ता कर इस बात की जानकारी दी गई है। दरअसल आगामी विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर सपा कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। ऐसे में सपा कार्यकर्ता पुरजोर कोशिश कर रहे हैं जनता से रूबरू होने की, जनता तक पहुंचने की। वहीं अगर बात की जाए तो सपा के नवनिर्वाचित जिला अध्यक्ष ने अपनी कार्यकारिणी की एक जिला कमेटी घोषित की है। ये पूरे जिले में काम करेगी। किस तरह से सपा के किए गए काम जो हैं जनता तक पहुंचाने हैं। जब योगी आदित्यनाथ की सरकार से पहले सपा की सरकार थी, उस समय क्या क्या कार्य हुए थे, क्या क्या महत्वपूर्ण काम किए गए थे जिसकी सराहना हुई थी, वो लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। साथ ही साथ सरकार को भी घेरने की पूरी तैयारियां की जा रही हैं। तो ग्रेटर नोएडा के अल्फा 1 में प्रेस वार्ता कर कार्यकारिणी की ये जानकारी यहां पर दी गई है।
गोंडा के करनैलगंज तहसील के चंदापुर कटेली गांव के सियाराम मजेरे के पास 22 अगस्त को घाघरा नदी का कटान शुरू हो गया था, जिससे घाघरा के किनारे बसे गांव और लोगों में बाढ़ के डर से हड़कंप मचा हुआ है। वहीं प्रशासन द्वारा आसपास के गांव वालों को सुरक्षित स्थान पर जाने के लिए चेतावनी दे दी गई थी। इन सब के बावजूद युद्ध स्तर पर लगातार बांध की मरम्मत की जा रही है और इससे बांध सुरक्षित होता हुआ भी नजर आ रहा है। इसके बावजूद लोगों में दहशत कायम है। हालांकि बांध पर मौजूद एसडीएम हीरालाल ने बताया कि बांध के कटान को लेकर कटान के जद में आने वाले संभावित गांव में अनाउंस कराकर उन्हें सुरक्षित स्थानों पर जाने की चेतावनी भी दी गई थी, लेकिन अब बांध के सुरक्षित होने से प्रशासन ने राहत की सांस ली है। बांध पर मरम्मत का काम भी लगातार जारी है।
ये चंदापुर किटौली गांव है जो बंधे के किनारे है, एल्गिन चरसड़ी बांध के किनारे है। ये यहाँ से घाघरा नदी निकलती है। घाघरा नदी का लगभग 300 मीटर दूर बंधे से बहाव चल रहा था। अचानक 22 तारीख को घाघरा बंधे की तरफ कटान करने लगी। हम लोगों को 22 तारीख को पता चला, तब से हम लोग यहाँ कैंप कर रहे हैं और बचाव कार्य चल रहा है। बाढ़ खंड वाले अधिकारी पूरे तन मन धन से लगे हुए हैं और बंधे को सुरक्षित कर लिया गया है।
एल्गिन चसड़ी रिंग बांध है और ये बांध 2006 में बंधा था और 2006 तब से हमारी कुछ आबादी सुरक्षित हो गई। बाकी 24 मजरे हमारे गांव में हुआ करते थे। 24 मजरे में 2006 से लेकर अभी तक जो है वर्तमान में करते करते सब नष्ट हो गए, मात्र 2 पुरवे बचे हुए हैं। और इस समय सामने जो आपको दिख रहा है काम चल रहा है, इस पर 2022 तारीख को बहुत तेज से धारा मुड़कर कटान करने लगी तो जिला प्रशासन को सूचित किया गया। जिला प्रशासन का सारा अमला, स्वास्थ्य विभाग, सिंचाई विभाग, एसडीएम महोदय, डीएम साहब, सभी लोग आए हैं। एसडीएम साहब लगातार तब से यहीं कैंप किए हुए हैं।
एल्गिन चरसड़ी तटबंध चंदापुर कटेली के पास हमारा जो तटबंध है उसमें 36.05 से लेकर 36.2 के बीच में कटान हो रही है और चूंकि घाघरा नदी का जलस्तर लगातार घट बढ़ रहा है, इस वजह से वहां पर थोड़ी कटान है और हमारे बाढ़ कार्यखंड की टीम वहां पर लगी हुई है।
पीलीभीत में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण की ओर से दीवानी न्यायालय में 11 सितंबर से आयोजित होने वाले राष्ट्रीय लोक अदालत के लिए जागरूकता वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। आपको बता दें कि जिला जज सुधीर कुमार ने लोक अदालत जागरूकता अभियान को लेकर ग्रामीण क्षेत्रों के लिए प्रचार वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। लोक अदालत जागरूकता अभियान की शुरुआत होने जा रही है, जिसको लेकर एक वाहन भी हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है। पीलीभीत से ये तस्वीरें सामने आई हैं, जो आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। दरअसल पीलीभीत में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण की ओर से दीवानी न्यायालय में 11 सितंबर से आयोजित होने वाली राष्ट्रीय लोक अदालत के लिए जागरूकता वाहन को हरी झंडी दिखाई गई है और फिर उसके बाद उसे रवाना किया गया। आपको ये भी बता दें कि जिला जज सुधीर कुमार ने लोक अदालत जागरूकता अभियान को लेकर ग्रामीण क्षेत्रों के लिए प्रचार वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। तो पीलीभीत की तस्वीरें, जहां पर लोक अदालत जागरूकता अभियान की शुरुआत जल्द ही होने जा रही है, जिसको लेकर 11 सितंबर से कार्यक्रम आयोजित होंगे। तमाम अधिवक्ता यहां पर मौजूद रहे। राष्ट्रीय लोक अदालत वाहन को हरी झंडी भी दिखाई गई है।
इस वैन का प्रमुख उद्देश्य है जो हमारे यहाँ 11/9/2021 में राष्ट्रीय लोक अदालत होने जा रही है, उसका व्यापक प्रचार प्रसार किया जाना है। उसी के उद्देश्य से ये वैन को यहाँ से पूरे जिले में, ताकि व्यापक प्रचार प्रसार हो सके, इसका उनको भेजा जा रहा है, आज यहाँ से रवाना किया जा रहा है।
आगरा में एक मारपीट का वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है, जिसमें एक युवक का मकान खाली कराने पहुंचे एडीए के अधिकारियों से पहले उनकी झड़प हुई। देखते ही देखते मकान न खाली कराने पर आत्मदाह की कोशिश करने लगे लोग और अपने ऊपर पेट्रोल डालकर आग लगाने की कोशिश भी करने लगे। तो वहीं दूसरी तरफ दूसरे युवक ने खुद पर पत्थर से हमला कर दिया। युवक को पेट्रोल डालता देख एडीए अधिकारी और पुलिस वहां से फरार हो गए। बीच सड़क पर इस तमाशे को देखने के लिए लोगों की भीड़ जुट गई। तो आगरा का ये वीडियो तेजी के साथ वायरल हो रहा है। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हुआ। मकान खाली कराने गए थे पुलिस, जिसके बाद युवक ने आत्मदाह की कोशिश की। ऐसे में एडीए के जो कर्मचारी थे और जो पुलिस प्रशासन थे वो वहां से भाग खड़े हुए। तस्वीरें आप देख सकते हैं। वीडियो जो है वो तेजी के साथ वायरल होता हुआ नजर आ रहा है कि युवक जो अपने आप को घायल कर रहा है, पत्थर से सर पर मारता हुआ नजर आ रहा है। वहीं दूसरा युवक जो है वो अपने ऊपर पेट्रोल डालकर आत्मदाह करने की कोशिश कर रहा है। दरअसल आगरा का ये वीडियो तेजी के साथ सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। एक युवक का मकान खाली कराने एडीए के अधिकारी पहुंचे। पहले तो झड़प हुई और काफी वाद विवाद हुआ। देखते ही देखते मकान ना खाली करने को लेकर जो युवक है वो आत्मदाह की कोशिश करने लगा और अपने ऊपर पेट्रोल डालकर आग लगाने की कोशिश की। वहीं दूसरी तरफ दूसरे युवक ने खुद पर पत्थर से हमला कर लिया, जो तस्वीरों में आप देख सकते हैं। ऐसे में जब ये पूरा ड्रामा वहां चल रहा था तो एडीए अधिकारी और पुलिस वहां से फरार हो गए। बीच सड़क पर तमाशे को देखने के लिए लोगों की भारी भीड़ इकट्ठा हो गई। किसी ने वीडियो बना लिया, वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया।
वहीं अलीगढ़ के कोतवाली खैर इलाके के गांव दरकन नगरिया में पुलिस की मौजूदगी में मारपीट का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हुआ था। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद पीड़ित परिवार दबंगों के खिलाफ शिकायत दर्ज कराने के लिए कोतवाली खैर पहुंचा था। कोतवाली खैर पहुंचते पीड़ित परिवार ने पुलिस को घटना का वायरल वीडियो भी दिखाया, लेकिन वायरल वीडियो के बाद भी पुलिस ने दबंगों के खिलाफ कोई सख्त कार्रवाई नहीं की, जिसके बाद पीड़ित परिवार एसएसपी कार्यालय पहुंचकर अपने ऊपर हुई आपबीती बताते हुए न्याय की गुहार लगाने लगा, जिसके बाद पुलिस ने मौके से मिले दोनों पक्षों के दो लोगों का 151 में चालान कर दिया। पुलिस से संबंधित धाराओं में कार्रवाई कर दी गई है। तो वहीं इस मामले में कोई बड़ी धारा नहीं बन रही थी, ये कहा जा रहा है। धाराओं के अनुसार पुलिस की तरफ से कार्रवाई की गई है। तो अलीगढ़ का एक पूरा मामला है जहां पर मारपीट का एक वीडियो सामने आया है। दरअसल पीड़ित पक्ष का यह आरोप है कि उनकी सुनवाई नहीं हो रही है। ऐसे में एसएसपी ऑफिस भी पहुंचे हैं जहां पर उनकी बात सुनी गई है। साथ ही साथ उन्हें आश्वासन दिया गया है कि जल्द ही इस पूरे मामले में कार्रवाई की जाएगी। दरअसल कुछ दिन पहले ये वीडियो काफी ज्यादा वायरल हुआ था और इस वीडियो में ये देखा जा सकता है कि दो पक्ष जो हैं आपस में भिड़ते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं पीड़ित परिवार ने दबंगों के खिलाफ शिकायत दर्ज कराने के लिए कोतवाली खैर का रुख किया। कोतवाली खैर पहुंचने पर पीड़ित परिवार ने पुलिस को घटना का वायरल वीडियो भी दिखाया, लेकिन वीडियो के बाद देखने के बाद भी पुलिस ने दबंगों के खिलाफ कोई सख्त कार्रवाई नहीं की, जिसके बाद पीड़ित परिवार एसएसपी कार्यालय पहुंचकर पीड़ित परिवार ने अपने ऊपर आपबीती सुनाई है और न्याय की गुहार लगाई है। ऐसे में अब आगे की कार्रवाई की बात एसएसपी कहते हुए नजर आए हैं।
के थाना खैर में ये 2 दिन पहले की घटना है, जिसमें दो पक्षों में आपसी गांव में किसी बात को लेकर मारपीट भी हुई है और आपसी विवाद हुआ है। तो इस संबंध में थाने पर जो पक्ष आया था तो उसकी ओर से थाने पर उसकी तहरीर के आधार पर जो वैधानिक कार्रवाई थी वो कर दी गई है और 151 धारा में दो लोग को उनका चालान भी कर दिया गया।
कुछ अरेस्टिंग भी उसने किसी को लेकर?
जैसे मैंने बताया, दो लोग जो मौके पे मिले थे तो उनका संबंधित धाराओं में चालान कर दिया गया है और क्योंकि इसमें किसी तरह की कोई गंभीर चोट नहीं आई है।
मामला ऐसा, उस पर से पैसा लिया था, पैसा दे दिया उसने, मेरे पे जमीन करवाई, जमीन का पैसा भी नहीं दिया, जो बाकी पर उस पर उठते और मेरा पैसा ओवर पहुंच गया। पैसा मांगने गया तो बोले साले अभी तेरे पास हमारा पैसा, हम तेरे को पैसा कहाँ से दे दें। गाँव वालों की पंचायत भी जोड़ी, उसमें भी उसने धमकी दी हमको। हम पुलिस ब्याज का पैसा लिया था,
किस चीज़ का पैसा है? काय का पैसा? कितना पैसा लिया था?
पैसा लिया था हमने सर 40,000 रुपये।
अच्छा, फिर
40,000 रुपये से हमारी 75-76 हज़ार रुपये उसके पास पहुंच गया।
ठीक है।
उसमें से ब्याज में से मेरा पैसा और निकला है, अभी ओवर पहुंच गया था, उसकी मैंने खेती की थी, हमने वो पैसा एक भी नहीं दिया था। दबंग आदमी है, हम बाप बेटा और एक औरत है और मेरे पास एक बच्ची है।
अब आगे बढ़ते हुए हम आपको कुछ तस्वीरें दिखाएंगे। इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा नहीं लगा पाएंगे तस्वीर कहाँ की है। दरअसल हम आपको बताने जा रहे हैं कि तस्वीर गाजियाबाद की है, लेकिन ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये तालिबान है। देखिए, यहाँ पर पूरी भीड़ में पुलिस का कोई भी नुमाइंदा नजर नहीं आ रहा। ये तस्वीरें बेहद चौंकाने वाली हैं, जिसमें एक युवक को बेरहमी से पीटा जा रहा है। अब आपको बताते हैं क्या है ये पूरा मामला। दरअसल पीड़ित युवक ने कुछ दिन पहले आरोपी पर पीटने का आरोप लगाया था, जिसके बाद आरोपी जेल तो चला गया, लेकिन बदले की भावना बढ़ती गई और जेल से छूटते ही आरोपी ने युवक की जमकर पिटाई कर दी। ये पूरा मामला जिला गाजियाबाद के खोड़ा इलाके का है, जहां सरेआम एक युवक की बेरहमी से पिटाई की जा रही है। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं गाजियाबाद से ये काफी ज्यादा वीडियो वायरल हो रहा है। एक युवक को काफी ज्यादा युवक जो हैं वो पीटते हुए नजर आ रहे हैं, लात घूसों से जमकर उसकी पिटाई करते हुए नजर आ रहे हैं। किसी ने वीडियो बना लिया, वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। और अब खबर गोंडा से है, जहां करंट की चपेट में आने से बुजुर्ग दंपति की दर्दनाक मौत हो गई। आपको बता दें कि बुजुर्ग खेत की रखवाली करने के लिए घर से निकले थे और खेत के किनारे से जा रही बिजली की तार की चपेट में आने से यह हादसा हो गया। धान की फसल की रखवाली करने के लिए तार लगाया गया था, जिससे बुजुर्ग को करंट लग गया। इतना ही नहीं, बुजुर्ग की जान बचाने गई बुजुर्ग महिला की भी मौके पर मौत हो गई। फिलहाल पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर मामले की जांच शुरू कर दी है। तो करंट की चपेट में आने से बुजुर्ग दंपति की जान चली गई है। तो मामले की जांच में पुलिस जुटी हुई है। ये पूरा हादसा हुआ है करंट की चपेट में आने से बुजुर्ग दंपति की मौके पर ही करंट लगने से मौत हो गई। तो गोंडा का ये पूरा मामला है, जहां पर करंट की चपेट में आने से बुजुर्ग दंपति की दर्दनाक मौत हो गई। दरअसल खेत पर रखवाली करने के लिए बुजुर्ग दंपति निकले थे, लेकिन तार की चपेट में आने से दोनों की जान चली गई। वहीं अमेठी में नहर के माइनर की सफाई न होने से बारिश और नहर के पानी से जलभराव की समस्या आ गई है। लोगों ने इसकी शिकायत नगरपालिका से की, लेकिन शिकायत के बाद भी माइनर की सफाई नहीं हुई। तो वहीं दूसरी तरफ वार्ड नंबर 13 के सभासद ने लोगों की समस्या भी सुनी और नगरपालिका से माइनर की सफाई के लिए मांग की है। साथ ही जेसीबी लगवाकर खुद घंटों खड़े होकर माइनर की सफाई करवाई। सभासद ने बताया कि जो काम जिलाधिकारी और नगरपालिका को करवाना था, उस काम को हम खुद ही करवा रहे हैं और ये काम हमें खुद ही करवाना पड़ रहा है। अमेठी की ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। माइनर की सफाई न होने से जलभराव की स्थिति हो गई। नगरपालिका से पहले भी शिकायत की जा चुकी है, लेकिन नगरपालिका की तरफ से कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। वार्ड नंबर 13 के सभासद ने लोगों की फरियाद सुनी, लोगों की समस्या सुनी और जेसीबी के माध्यम से यहां पर सफाई करवाई गई है, जिसकी वजह से यहां पर पानी की निकासी हो सकी है।
ये पूरे कस्बे से लेकर के माधोपुर पूरे गांव का कई तालाबों से होते हुए एक माइनर है। ये माइनर कई वर्षों से खोदी नहीं गई है, इसलिए जल भराव पूरे बरसात का पानी किसानों का खेत करीब करीब सब डूबे हुए हैं। गांव के कई लोगों ने हमसे कहा कि भैया अगर थोड़ा सा माइनरवा साफ हो जाती, पनिया कुछ निकलने लगता तो हम लोगों का खेत अनाज कुछ हो जाता। मैंने ईओ साहब नगर पालिका से कल निवेदन किया कि भैया जरा सा जेसीबी भिजवा दीजिए, मैं उस माइनर को खुदवा दूँ। उन्होंने मेरे निवेदन पर जेसीबी भिजवा दी, जो कि यह काम।
और अब खबर सहारनपुर से, जहां थाना कोतवाली देहात और क्राइम ब्रांच की संयुक्त टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी है। बता दें कि पुलिस ने लखनौती खुर्द के पास शराब ठेके के सेल्समैन के साथ हुई लूट की घटना का खुलासा किया है और घटना को अंजाम देने वाले 4 शातिर लुटेरों को मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार कर लिया। साथ ही बाइक और अवैध हथियार बरामद किया है। पूरे मामले का खुलासा एसपी सिटी राजेश कुमार ने प्रेस वार्ता कर किया। तो सहारनपुर का ये पूरा मामला, जहां पर क्राइम ब्रांच की टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी। शराब ठेके के सेल्समैन के साथ कुछ दिन पहले ही लूट की बड़ी वारदात को अंजाम दिया गया था। वहीं लूट की घटना का पुलिस ने खुलासा करते हुए आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। तो सहारनपुर में शराब ठेके के सेल्समैन के साथ कुछ दिनों पहले ही लूट की घटना को अंजाम दिया गया था। पुलिस लगातार इन आरोपियों की तलाश में जुटी हुई थी और आखिरकार ये जो चारों आरोपी हैं वो पुलिस के हत्थे चढ़ गए हैं।
थाना कोतवाली देहात क्षेत्र में एक शराब के दुकान के सेल्समैन के साथ लूटपाट की घटना हुई थी। उसमें उसके ऊपर बदमाशों ने 4 राउंड फायर भी किया था, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हुआ था। इस घटना का आज खुलासा हुआ है। इसमें कुल 4 अभियुक्त शामिल थे, चारों को गिरफ्तार कर लिया गया है। जो पैसा लूटा गया था सेल्समैन का, सब पूरा का पूरा 100% बरामद कर लिया गया है। जो ये बदमाश थे दुकान से ही लगे थे, लिफ्ट देने के बहाने उसको सेल्समैन को बैठाए थे मोटरसाइकिल पे और आगे सुनसान स्थान पे इसके साथ लूट कर लिए थे। इनके और आपराधिक इतिहास का पता किया जा रहा है और इसमें ये जो है वहीं जहाँ पे इसकी दुकान थी उसी के आसपास के रहने वाले लड़के हैं।
वहीं सहारनपुर के देवबंद में एक बस ने बाइक को जोरदार टक्कर मार दी। इस हादसे में बाइक सवार एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई, तो वहीं एक की हालत गंभीर है, जिसे इलाज के लिए देवबंद सीएचसी में भर्ती कराया गया, जहां उसकी हालत नाजुक होने से राय सेंटर रेफर कर दिया गया। इधर घटना की सूचना मिलते ही भारी पुलिस फोर्स मौके पर पहुंची और छानबीन में जुटी हुई है। देवबंद में तेज रफ्तार का कहर देखने के लिए मिला। बस ने बाइक सवार को जोरदार टक्कर मार दी। हादसे में एक युवक की मौत हो गई, वहीं एक युवक गंभीर रूप से घायल है। घटनास्थल पर पुलिस पहुंची हुई है, छानबीन की जा रही है।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए News World India.